Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई आपका ना काफ़ी दिनों से डिमांड आ रही थी कि भैया मैं SCHOLARSHIP के बारे में वीडियो बनाऊं, तो फिर भाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो अभी SCHOLARSHIP जिसके फॉर्म निकले हुए हैं ना, उन SCHOLARSHIP के बारे में बताऊंगा और उन SCHOLARSHIP से आप अपनी 100% FEES वापस ले सकते हो। मैं अपने एक दोस्त की कहानी बताऊंगा, उसने खुद उस SCHOLARSHIP से पिछली बार जो उसने FEES भरी थी कॉलेज की, उसकी पूरी की पूरी FEES वापस आ गई। उसने हमारी FEES थी पिछली बार फर्स्ट ईयर में 2,06,000, तो उसकी 2 लाख पूरी FEES वापस आ गई थी, 7-8 हज़ार कट के बाकी की पूरी की पूरी FEES वापस आ गई थी। आप देख, आप देखोगे कि बाकी SCHOLARSHIPS में ना ट्यूशन फ़ी और यूनिवर्सिटी FEES वापस आती है, पर उसके केस में पूरी की पूरी FEES वापस आ गई थी। तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी वो SCHOLARSHIP है जिसमें उसकी पूरी FEES वापस आई, आपको SCHOLARSHIP के लिए कहाँ पे APPLY करना है, लास्ट डेट क्या है और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उस SCHOLARSHIP को फिल करने के लिए। तो भाई चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई सारी SCHOLARSHIPS के बारे में डिस्कस करना तो पॉसिबल नहीं है, मैं उन्हीं SCHOLARSHIPS के बारे में डिस्कस करता हूँ जो मैंने या फिर मेरे फ्रेंड्स ने अवेल कर रखी हैं और जिसका मैंने देखा हो कि लोगों के पास पैसे वापस आ रहे हैं, ठीक है। और अगर आपको बाकी सारी SCHOLARSHIPS के बारे में जानकारी चाहिए ना, तो आप NSUT की वेबसाइट पे जाइए, उसमें ना SCHOLARSHIP नाम से एक नोटिस आया हुआ है, ठीक है। उस नोटिस को खोलिए, उसमें बहुत सारी SCHOLARSHIP की आपको लिस्ट मिल जाएगी और आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिल जाएगा उसका, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ NSUT के बच्चों के लिए है, ठीक है, वो DTU, triple I T Delhi, I G T W सबके लिए वो सेम ही है, ठीक है भाई। वो गवर्नमेंट की तरफ से आई हुई है, तो फिर वो आप चेकआउट कर सकते हैं, उसमें आपको सभी SCHOLARSHIP के बारे में डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ इस, इस वीडियो में कि मैं आपको किस SCHOLARSHIP के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आपकी पूरी की पूरी FEES वापस आ जाती है, not tuition fee, not university fee, बल्कि पूरी FEES. तो भाई वो जैसे ही मैंने वो नोटिस देखा ना, वो कुछ ही दिन पहले आया है, 2-3 दिन पहले नोटिस आया है, ठीक है। तब मैंने सोचा कि अभी इस पे वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भाई उस नोटिस पे लिखा हुआ है कि ये जो SCHOLARSHIP के APPLY करने की लास्ट डेट है ना, वो है 30 तारीख। जी हाँ, इसी महीने की 30 तारीख, यानी कि 30 नवंबर ही आपकी लास्ट डेट है उन SCHOLARSHIP को APPLY करने के लिए, ठीक है। तो आप अब भी APPLY करेंगे तो भी APPLY हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी आप APPLY कर दीजिए। वो ये जो मैं SCHOLARSHIP बताने वाला हूँ वो है पोस्ट मैट्रिक SCHOLARSHIP, ठीक है। ई डिस्ट्रिक्ट वाली पोस्ट मैट्रिक, एक तो है NSP पे और एक है ई डिस्ट्रिक्ट पे, ठीक है। मैं ई डिस्ट्रिक्ट वाली के बारे में बात कर रहा हूँ क्योंकि उसी से मेरे फ्रेंड ने 100% SCHOLARSHIP अवेल करी थी पिछले साल। तो भाई SCHOLARSHIP के फॉर्म ना वो भी अभी निकले थे इसी महीने 10 या 15 तारीख के आसपास, ठीक है। तो और इसकी लास्ट डेट है 30 तारीख, ठीक है भाई। तो अभी आप 30 तारीख से पहले इसको APPLY कर देना, APPLY करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है आपको। मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैसे APPLY करना है। तो भाई सबसे पहले तो ना आपको ई डिस्ट्रिक्ट पे लॉगिन करना है, ठीक है। तो ई डिस्ट्रिक्ट पे लॉगिन ना आप अपनी आईडी से करना, अपने फादर या मदर की आईडी से नहीं करना। अगर आपकी आईडी नहीं है तो बना लो, और अगर आप पासवर्ड भूल गए हो ना तो सिंपल है, बस वो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके अपना आधार नंबर और आधार कार्ड के साथ जो नंबर लिंक्ड है ना उस नंबर को डालना, फिर उस पर ओ टी पी आ जाएगी और आपकी आ-, आपका आईडी पासवर्ड आपके नंबर पे मैसेज कर दिया जाएगा, ठीक है भाई। तो भाई जैसे ही आप लॉगिन कर लोगे ना अपनी आईडी पासवर्ड से ई डिस्ट्रिक्ट पे, तो ना आपको ऊपर ना ऑप्शंस दिख रहे होंगे होम करके और सर्विसेज करके, ठीक है। तो जहाँ पे आप होम के साइड में ना सर्विसेज करके एक ऑप्शन होगा, ठीक है, आपको उस पर क्लिक करना है। तो फिर आपके पास दो ऑप्शंस आएंगे, APPLY FOR SERVICES नीचे होगा और उसके ऊपर होगा, उसके ऊपर होगा पेंडिंग फॉर सबमिशन, ठीक है। तो आपको APPLY FOR SERVICES पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप APPLY FOR SERVICES पे क्लिक कर दोगे ना, आपके सामने बहुत सारे वो कैटलॉग्स ओपन, ओपन हो जाएंगे, ठीक है। लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। उसमें department of revenue, department of higher education करके आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको मेरिट कम मीन्स के लिए APPLY करना होता ना, तो आप जाते नीचे स्क्रॉल डाउन करके डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन पे, वहाँ पे मेरिट कम मीन्स का ऑप्शन होता, ठीक है। पर अभी आप मेरिट कम मीन्स पे ना APPLY नहीं कर सकते, क्योंकि भाई जब आप APPLY करोगे ना तो वहाँ पे एक एरर सा पॉप आउट होता है, उस पर लिखा रहता है कि वो ये सर्विस अभी बंद है, ठीक है। क्योंकि वो इसलिए लिखा रहा है क्योंकि अभी आपके फॉर्म नहीं निकले हैं मेरिट कम मीन्स SCHOLARSHIP के लिए, ठीक है। पर पोस्ट मैट्रिक में आपका ऐसा नहीं लिखा आएगा, आप कर सकते हो उसे APPLY, ठीक है। आप ना जब नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो वहाँ पे welfare for S C S T O B C करके एक वो कैटलॉग होगा, उसके नीचे जब आप करोगे वहाँ पे आपको मिल जाएगी post matric SCHOLARSHIP for S C students and post matric SCHOLARSHIP for O B C student, ठीक है। तो फिर अगर आप एस सी हो तो post matric SCHOLARSHIP for S C पे आपको क्लिक करना है, और अगर आप ओ बी सी हो तो post matric for O B C पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है भाई। जनरल के लिए SCHOLARSHIP अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए ये SCHOLARSHIP आपकी अवेलेबल है ई डिस्ट्रिक्ट पे। तो अगर आप एक ओबीसी स्टूडेंट है तो आपके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख प-, पर ईयर से नीचे होनी चाहिए, ठीक है भाई। और आपके पास एनसीएल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए और इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ आपके ना जो प्रीवियस आपका क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है ना, चाहे वो ट्वेल्थ एग्जाम हो या फिर फर्स्ट ईयर ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर का एग्जाम हो, उसमें आपके एग्रीगेट सिक्सटी परसेंट से ऊपर मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। एग्रीगेट मतलब कि पूरा मिला के एवरेज जो आपका बनता है वो सिक्सटी परसेंट से ऊपर आपके होने चाहिए। और अगर आप एससी स्टूडेंट है तो आपके लिए ये कंडीशन नहीं फुल, फुलफिल होगी। आप ना सिर्फ आपके लिए ये होगा कि आपका, आपका एससी का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो आपके पास होगा ही, और क्या नाम है इनकम, इनकम का भी होना चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। साथ ही अगर आपके साठ परसेंट से नीचे भी है ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको फिर भी SCHOLARSHIP ये मिल जाएगी। तो भाई जैसे ही आप SCHOLARSHIP के फॉर्म पे क्लिक करोगे ना तो आपके पास फॉर्म ओपन हो जाएगा, फिर आपके पास ना डिटेल्स डालने के लिए ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। तो आप जो भी है वो डिटेल्स मांगे आप डिटेल्स डाल सकते हो, उसमें उस फॉर्म को भरना कोई भी बड़ी बात नहीं है। जो आपके पास डिटेल डालने के लिए वो मांग रहा है आप सब कुछ डाल दो, ठीक है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर, अगर आप नहीं भर पाए तो फिर आ-, आप मेरे को बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा कि फॉर्म, फॉर्म को कैसे फिल करना है, ठीक है भाई। तो जो जो वो आपके पास, अ, मांग रहा है वो सब कुछ डाल देना, फिर नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। इनकम सर्टिफिकेट मांगेगा वो, वो अपलोड स्कैन करके अपलोड कर देना, ठीक है भाई। और बाकी सारी डिटेल्स मांगेगा, और रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह में आप अपना रोल नंबर डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको करना है। फिर जैसे ही आप अपलो-, फिल पूरा फॉर्म फिल कर दोगे ना तो फिर आपके, आपका SCHOLARSHIP के लिए वो APPLY हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ना आपको ना अपने कॉलेज में ना जो जो आपने फॉर्म अपलोड करे ना, फॉर्म में जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करे, लाइक आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट, एससी का सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट, जो भी सब कुछ अपलोड करा है ना, आपको उसकी जो Physical कॉपी होती है ना, वो भी आपको सबमिट करनी है। अगर आप NSUT में हैं तो आपको एडमिन ब्लॉक पे वो सबमिट करनी होती है, या फिर हर कॉलेज में वो होता है कि जहाँ पे आपको सबमिट करनी होती है, ठीक है भाई। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। जब आप सब कुछ पूरा फॉर्म भर दोगे ना तो आपके पास जो आपने भरा है वो सब आपके पास फिजिकली होगा, वो आप सब कुछ वहाँ पे जाके सबमिट कर देना, ठीक है। फिर कॉलेज आपकी SCHOLARSHIP का जो है वो वेरीफाई करेगा कि सच में आपकी सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट से ऊपर है या नहीं है, ठीक है। वो सब कॉलेज वेरीफाई करेगा, मार्कशीट वगैरह आपको अपलोड करनी पड़ेगी उस पर, ठीक है। तो सब कुछ वो कॉलेज वेरीफाई करेगा। फिर जो आपकी एप्लीकेशन है ना वो आगे गवर्नमेंट को भेजेंगे, ठीक है। फिर गवर्नमेंट उसको वेरीफाई करेगी और फिर कुछ जो आपके पास दोबारा से, अ, डॉक्यूमेंट्स फिल करने के लिए, मतलब दोबारा से डॉक्यूमेंट्स जमा करने के लिए वो बोलते हैं, वो काफ़ी टाइम बाद होता है, ठीक है। तो वो सब प्रोसेस लग करने में ना कम से कम आपके सात आठ महीने आराम से चले जाते हैं, ठीक है। फिर सात आठ महीने के बाद ना, फिर उसके बाद जाके, अ, आधा एक महीना बाद एक और तरह से उसकी वेरिफिकेशन करते हैं, वो जो दोबारा डॉक्यूमेंट्स भरते हैं उसकी भी वेरिफिकेशन करते हैं। उसके बाद आपकी जाके टोटल टाइम लगता है आपका आठ नौ महीने में आपकी SCHOLARSHIP आ जाती है, ठीक है भाई। तो पिछले साल मेरे दोस्त ने यही SCHOLARSHIP भरी, भरी थी, पोस्ट मैट्रिक SCHOLARSHIP, इसमें उसकी हंड्रेड परसेंट FEES वापस आ गई थी। काफ़ी सारी SCHOLARSHIPS में सिर्फ ट्यूशन फ़ी और यूनिवर्सिटी FEES वापस आती है, पर उसकी जो उसने पूरी भरी थी ना वो पूरी वापस आ गई थी, सिर्फ सात आठ हज़ार रुपये कट के, ठीक है। तो आप भी अगर भरोगे तो भी आपकी भी वो पूरी FEES वापस आ सकती है। उसकी दो इंस्टॉलमेंट्स में आई थी, आपकी भी आ सकती है, ठीक है भाई। तो जैसा जैसा मेरे दोस्त के साथ हुआ था वो मैंने सारा आपको प्रोसेस बता दिया, ठीक है भाई। और कितने उसके पैसे वापस आए थे वो भी मैंने आपको बता दिया, कहाँ पे APPLY करना है वो भी बता दिया, ठीक है भाई। तो अगर आपका इस SCHOLARSHIP में आप नहीं भर पाते हो ना किसी भी रीज़न की वजह से, आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं है या फिर इनकम सर्टिफिकेट नहीं बना है, तो आप ना बाद में मेरिट कम मीन SCHOLARSHIP के लिए भी APPLY कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए अगर आपके पास राशन कार्ड है ना तो आपको पूरी FEES मिल जाएगी। उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, जो मैंने पिछली वीडियो SCHOLARSHIP की थी उसमें उसी के बारे में बताया था, आई बटन पे आपको दिख रही होगी वो, ठीक है। तो अगर आप ये SCHOLARSHIP नहीं भर पाए तो आप उस SCHOLARSHIP को ज़रूर भर देना, ठीक है। उसमें भी आपकी hundred percent tuition fee plus university fees वापस आ जाती है अगर आपके पास राशन कार्ड है तो, वरना फिफ्टी परसेंट वापस आती है, ठीक है भाई। और जो बाकी सारी SCHOLARSHIPS हैं उसके लिए आप NSUT की मेन वेबसाइट पे विजिट कर, करोगे तो आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी, उसमें सभी आपको SCHOLARSHIPS की information मिल जाएगी, ठीक है भाई। तो फिर अब भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ठीक है। अगर यहाँ तक आ ही गए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर thanks for watching.